भारत में ऐसा कभी नहीं हुआ जो कोई मुख्यमंत्री जेल यदि गया तो वह बिना इस्तीफा का गया। देखिए, ट्रेड हो गया है, जेल से निकलने के बाद कितना स्वागत होता है। तो ये क्या करेगा, इसके नाटक का तो कोई ठिकाना है नहीं। सब लुटेरे फैल गए हैं इस देश में, नेताओं का एक ऐसा फौज है, जनता जब तक निगरानी नहीं करेगा ये देश ठीक नहीं हो सकता ना। रंगदारी चाहे ये बदमाशी चाहे अपहरण चाहे जो, जो भी घटना होती है, सब नेताओं का उपज है इस देश में।
नमस्कार, Saugandh TV देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ शिवम चौबे। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने ये ऐलान कर दिया है कि अब वो सीएम पद से इस्तीफा देने वाले हैं। जो मांग केजरीवाल की गिरफ्तारी के समय से भारतीय जनता पार्टी और विपक्षी नेता लगातार लगाते आ रहे थे कि केजरीवाल को इस्तीफा देना चाहिए, दिल्ली को किसी और मुख्यमंत्री की आवश्यकता है, कहीं ना कहीं केजरीवाल उसी चीज़ को आगे रखते हुए उन्होंने ये ऐलान किया है कि अब से दो दिन बाद वो इस्तीफा दे देंगे। अब इस चीज़ को लेकर हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद हैं वरिष्ठ संपादक सज्जन कुमार झा जी। सज्जन जी, बहुत बहुत स्वागत है। केजरीवाल के इस निर्णय का स्वागत कर रहे हैं आप कि इस्तीफा दे रहे हैं वो?
देखिए, नैतिकता के आधार पर तो इसे शुरुए में जेल जाने से पहले ही इस्तीफा देनी चाहिए। ये तो संविधान को ताक पे रख के भारत में ऐसा कभी नहीं हुआ जो कोई मुख्यमंत्री जेल यदि गया तो वह बिना इस्तीफा का गया। ये पहला मुख्यमंत्री है केजरीवाल जो बिना इस्तीफा का इतना दिन तक जेल में रहते हुए इस्तीफा नहीं दिया और अब निकलने के साथ, निकलने क्या बेल हुआ है, बेल हुआ है, ये वर्चुअल जो है पूरा निर्मित नहीं हो गया है। ये मामला तो इस पर चल ही रहा है। चूँकि देखिए ट्रेड हो गया है, जेल से निकलने के बाद कितना स्वागत होता है। अब इस देश के नेता को तय करना है जो इस तरह के नेता को हमें कैसे प्रिविलेज देंगे। दिल्ली ऐसे जगह में, दिल्ली देश का राजधानी है। आप सबसे पहले ये समझें जो केजरीवाल को कितना समय हुआ, दस साल में ये इतना बढ़ा। कांग्रेस को समूल चीज इकट्ठा करने में साठ साल लगे, भाजपा को चालीस बरस लगा, फिर भी अभी तक नहीं ये है ये। और ये एक ही बार में चाहता है जो आम आदमी पार्टी भी बना लिया, देखिए इसका तर्क देखिए, और आम आदमी पार्टी बना के ऐसे प्रिविलेज किया जो फ्री का जो रिडक्शन है और सरकार कितने घाटा में है और सरकार पे क्या हो रही है, बजट पे क्या असर पड़ रहा है, जनता से तो इसे कुछ लेना देना नहीं है। और जनता भी कुछ, जो आ, मीडिया भी कुछ, ऐसे आदमी को प्रिविलेज देता है जो संविधान को ताक में रख के जेल में रहते हुए आज तक इस्तीफा नहीं दिया। ये कितना न्याय उचित है वो जनता तय करेगी। अब ये कहता है जो जनता के पास जाएंगे और जनता जो निर्णय लेगी उसके मुताबिक हम फिर कुर्सी पर बैठेंगे। तो ये क्या करेगा, इसके नाटक का तो कोई ठिकाना है नहीं। आपने देखा जो अन्ना हजारे इसके साथ से भाग गया है, अन्ना हजारे के बदौलत ही यह एक पार्टी बनाया और यहाँ तक पहुँचा है।
आप देखिए जो योगेंद्र यादव ऐसा योद्धा आदमी इसके साथ था जो कि इसके साथ से भाग गया, कुमार विश्वास था ऐसा आदमी जो कि कोई कहेगा वो इसके साथ नहीं सिका टिका। आशुतोष देख लीजिए, बड़े पत्रकार हैं, वो भी इसके साथ नहीं टिका। ये तो नैतिकता के आधार पर इसे पहले ही इस्तीफा दे देना चाहिए। और जेल से निकलने के बाद कोई नेता का ऐसा स्वागत होता है, ये देश का संविधान क्या बताता है पता नहीं, जनता क्या सोचती है, इस पे तो जनता को सोचना पड़ेगा।
और सज्जन जी देखिए, हम इस जगह बैठे हैं दिल्ली के अंदर और यहीं से जस्ट सामने मैं कैमरा पर्सन से कहूँगा एक बार दिखाएं कि हनुमान मंदिर भी है, वो प्राचीन हनुमान मंदिर जहां केजरीवाल शनिवार को दर्शन करने आए थे अपनी पत्नी के साथ और पार्टी के तमाम बड़े नेताओं के साथ। उन्होंने दर्शन करने के बाद इस चीज़ का ऐलान किया, तो कहीं ना कहीं भगवान ने उन्हें ये सबक दिया या सीख दिया या एक तरीके से भगवान को याद करके ही उन्होंने ये निर्णय लिया है कि अब दिल्ली की जनता चुनेगी तभी मैं आऊँगा, वरना नहीं आऊँगा। तो क्या लगता है जब देर आए दुरुस्त आए?
देखिए, देर आए दुरुस्त आए वो अलग बात है, नहीं समझे। जनता का सेवा यदि ये चोरी नहीं करता तो जेल नहीं जाता। कोई ऐसा हुआ है जो बेकसूर आदमी कोई जेल गया है? ऐसा नहीं होता है। कोई न कोई उपाय है ना। आप ये एक बात कह रहे हैं, ये घोटाला की बात, ये जो शराब घोटाला की बात, मैं तो ये कहता हूँ जो सत्तर विधायक है दिल्ली में, आप देख लेंगे जो एक विधायक को पाँच करोड़ रुपया हर एक साल आता है, दस साल में पचास करोड़ रुपया एक विधानसभा में गया, सात एमपी है, दस करोड़ उसे मिलता है। आप देखेंगे कोई विधानसभा और कोई जो है ना लोकसभा में इतना का काम हुआ है। सब लुटेरे फैल गए हैं इस देश में। नेताओं का एक ऐसा फौज है जो जनता को उलझा के रखना चाह रही है। अब इससे निपटने के लिए जनता को तैयारी करना चाहिए, अपना अधिकार का उसे लड़ाई करना चाहिए। क्योंकि जनता का जो अधिकार है अमूमन निगरानी का, कोई घर में यदि मालिक का निगरानी नहीं होगा तो उस घर में चोरी होगी। तो जनता इस देश का मालिक है, जनता जब तक निगरानी नहीं करेगा ये देश ठीक नहीं हो सकता है। आप देख लें जो अठहत्तर साल हो गई देश को आज़ादी का, क्या लगता है जो अठहत्तर साल में कोई नेता ऐसा है जो बेदाग है और अपना कुछ कर रहा है, जनता के लिए कर रहा है? सबने चोरी किया है, चाहे कोई भी पार्टी हो, चाहे भाजपा हो या कांग्रेस हो, सबने सिखाया है। और जितना रंगदारी, चाहे ये बदमाशी, चाहे अपहरण, चाहे जो, जो भी घटना होती है, सब नेताओं का उपज है इस देश में। भारत के संविधान इतना बड़ा है, आप देखेंगे जो चाइना का संविधान बहुत छोटा है, वहाँ कोई नहीं बचता है। कोई यदि घटना हो जाती है तो कोई नहीं बचता है। अब भारत में आप दिखा दीजिए, किसी एक का फिगर बता दीजिए जो कोई यहाँ फंसता है।
ऐसा संविधान का ही ये किया हुआ है तो इसको ये करना चाहिए। और इस पर सुधार होने की नौबत आ रही है और वो लगा हुआ है कुछ लोग जो इस पे भी सुधार होगा, संविधान में भी सुधार होगा, कानून में भी सुधार होनी चाहिए। और यह बहुत ज़रूरी हो गया है क्योंकि भारत ऐसा देश जो आ, कहता तो लोग है जो चाइना सबसे बड़ा देश है अभी जन, जनसंख्या के आधार पर, लेकिन मैं ये नहीं मानता हूँ, भारत सबको पीछा छोड़ दिया है। भारत से जनसंख्या में कोई नहीं बढ़ा है, सेना से भी ये बहुत बड़ा है। सरकार जो अपना आंकड़ा दे रही है वो गलत आंकड़ा है और भारत का जो जनसंख्या दर है वो बहुत वृद्धि का दर है और यहाँ हमको अंदाज है जो 200 करोड़ के पार कर चुकी है हमारे देश का जनसंख्या। इस पे जो है ना तरह तरह का विवेचना किया जाता है, बहुत तरह की बात है। आप देखते हैं जो रेलवे लाइन पर जो है ना बम बिछा देता है, कुछ कर देता है, तो ये बात ये समाज को भी सुधारना पड़ेगा, क्योंकि समाज का भी नैतिक एक पतन हो चुका है जो वह छोड़ रहा है। इस तरह यदि आप छोड़ेंगे तो वह बर्बाद होगा। आप देखेंगे जो इतना जो प्रकृति प्रकोप हो रही है, आप भूगर्भ पे जो आप जाएंगे तो आप कुछ ऐसा प्लूटो ग्रह है जो लगता है जो कुछ दिनों में लुप्त होने वाला है पृथ्वी। तो ऐसे में होता है ना जो आदमी का प्रवृत्ति इतना घटिया होते जा रहा है, इतना घटिया होते जा रहा है जो उसी रूप में प्रकृति ढल रहा है और प्रकृति अपने प्रकोप से आदमी को सुधारने का प्रयास कर रही है, लेकिन आदमी सुधरने का नाम ही नहीं ले रहा है। क्योंकि आदमी का भी और ये नेता लोग जात पात में सबको उलझा के इस तरह इस कदर कर दिया है जो समाज को जर्रे जर्रे से तोड़ दिया है, सबको अलग कर दिया है, समाज का एक तरह से नैतिक पतन कर दिया है ये नेताओं को। और ये नेता तभी सुधरेगा जब अपना जनता अपने अधिकार पे कायम होगी और जनता के पास निगरानी का अधिकार रहेगा, तो जनता सब जानती है और जनता इसे ठीक कर देगी।
तो जिस तरीके से देखा सजन जी ने बताया कि क्या कुछ केजरीवाल की पूरी कहानी है और कहीं ना कहीं जो नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देने की बात है तो इस्तीफा तब देना चाहिए था जब जेल से बाहर आए थे, ना कि तब जब तमाम इतने कांड हो गए, दिल्ली की जनता परेशान रही पानी की कमी से और भी तमाम बड़े-बड़े मुद्दों से। तमाम ऐसी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Saugandh TV। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।